Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम इस ब्यूटीफुल से डिज़ाइन को बनाएँगे। बहुत ही इजी डिज़ाइन है, केवल चार सिलाई में बनता है, यानी कि ओनली फोर रो का ये रिपीट पैटर्न है। इस डिज़ाइन को आप अपने ऑल प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो। देखिए इसकी बैक साइड उल्टी तरफ़ से ऐसे दिखता है, ये इसका फ्रंट साइड है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए फंदे हमने सेवन के मल्टीपल पे लेने हैं, यानी कि सात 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 करके फंदे लेने हैं और लास्ट में हमने चार फंदे और एक्स्ट्रा डालने हैं। ठीक है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने चौदह फंदे डिज़ाइन के लिए डाले हैं और चार फंदे एक्स्ट्रा डाले हैं, तो इस तरह से टोटल ये अट्ठारह फंदे हैं। आपने भी इसी तरह फंदे लेने हैं, सात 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 करके और लास्ट में चार फंदे एक्स्ट्रा। ठीक है, चार सिलाई का डिज़ाइन है, चारों सिलाई आप ध्यान से देखिएगा। पहली सिलाई हम सीधी तरफ़ से बनाएँगे, रो वन राइट साइड। तो देखिए पहला फंदा सीधा उतारेंगे, स्टिच को सीधा उतारेंगे, इसके बाद धागा अपनी तरफ़ कर लेंगे। अब यहाँ से डिज़ाइन स्टार्ट हो गया है, तो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक और दो, धागा पीछे कर देंगे, तीन फंदे सीधे बनाएँगे, सॉरी दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक और दो, दो फंदे सीधे बनाएँगे। अब देखिए एक दो तीन, जो आगे के तीन फंदे हैं इनमें से जो तीसरा फंदा है इसे लेंगे और इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे से इस तरह से गिरा देंगे ऐसे। ठीक है, फिर अब इन दो फंदों को, जो ये दो फंदे बचे हैं इन्हें हमने सीधा बनाना है, लेकिन दो फंदों को भी, दो फंदों के बीच में हमने यहाँ पे एक जाली बनानी है। तो देखिए एज को छोड़ के दो उल्टे, दो सीधे और तीन फंदे, ये टोटल सात फंदे। इन सात फंदों के डिज़ाइन को ही हमने पूरी सिलाई पर रिपीट करना है। देखिए धागा अपनी साइड करके पहले दो फंदे उल्टे बनाएँगे, धागा पीछे कर देंगे, दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक और दो। आगे के तीन फंदे जो देखिए इन तीन फंदों में से तीसरे नंबर के फंदे को लेंगे और इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए इसे यहाँ पे गिरा देंगे ऐसे। फिर दोनों फंदों को सीधा बनाना है, लेकिन दोनों फंदों के बीच में एक जाली बनानी है ऐसे। जो फंदा हमारा घटा है वो हमारी जाली में बढ़ जाता है। तो ऐसा करते करते लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, जिनमें से दो फंदे उल्टे बनाने हैं और एस स्टिच को सीधा बनाना है।
तो यहाँ पे ये पहली सिलाई पूरी हुई। दूसरी सिलाई देखिए उल्टी तरफ से, सेकंड रो रॉन्ग साइड। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, धागा पीछे कर देंगे। इसके बाद दो फंदे सीधे, एक और दो, धागा अपनी साइड, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा अपनी साइड, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में दो फंदे सीधे और स्टिच उल्टा। तो यहाँ पे ये दूसरी सिलाई पूरी हुई। तीसरी सिलाई देखिए सीधी तरफ से, थर्ड रो राइट साइड। पहला फंदा स्टिच से सीधा उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब देखिए अब की बार हम इन तीन फंदों पे पहले डिज़ाइन बनाएंगे, एक, दो, तीन। तीसरे नंबर के फंदे को लेंगे, इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए यहाँ पे ड्रॉप करेंगे इस तरह से। अब इन दोनों फंदों को सीधा बनाना है। दोनों फंदों के बीच में यहाँ पे एक जाली बनाएंगे, तो इस तरह से दोनों फंदे सीधे और बीच में जाली, और अब दो फंदे सीधे। देखिए एज को छोड़ के यहाँ से लेके यहाँ तक जो ये आठ सात फंदों का डिज़ाइन बना है इसी को ही रिपीट करना है। दो उल्टे, तीन फंदों का डिज़ाइन और दो सीधे। फिर से देखिए धागा अपनी साइड करके दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक, दो, तीन, तीसरे फंदे को लेंगे, इन दोनों फंदों के ऊपर से लाते हुए इसे यहाँ पे गिरा देंगे ऐसे। फिर एक फंदा सीधा, एक जाली, दूसरा फंदा भी सीधा ऐसे। इसके बाद दो फंदे और सीधे। लास्ट में धागा आगे करके दो फंदे उल्टे और स्टिच सीधा। तो यहाँ पे ये तीसरी सिलाई भी पूरी हुई। चौथी सिलाई देखिए उल्टी तरफ से, fourth row wrong side, design की लास्ट रो। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, धागा पीछे कर देंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब इन्हीं सात फंदों को पूरी सिलाई पर रिपीट करेंगे। दो सीधे, पाँच उल्टे। उल्टी तरफ़ से हमने हर बार ऐसे ही बनाना है। दो सीधे, पाँच उल्टे, दो सीधे, पाँच उल्टे। दो फंदे सीधे, पाँच फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा पीछे करके दो फंदे सीधे और स्टिच को उल्टा। तो यहाँ पे ये हमारी चौथी सिलाई पूरी हुई। चार सिलाई का ये डिज़ाइन है। देखिए, चार सिलाई बनने के बाद ये डिज़ाइन हमारा इस तरह से आएगा। फिर से हम जो पहली सिलाई हमने यहाँ पे लगाई है, वो हमने यहाँ पे लगानी है। पहली सिलाई से और चौथी सिलाई तक हमने इसे बार बार रिपीट करना है। अभी यहाँ पे थोड़ा सा बना है तो ये डिज़ाइन हमें अभी इतना क्लियर दिखाई नहीं देगा। जैसे जैसे हम इसे ज़्यादा बुनते जाएँगे वैसे वैसे डिज़ाइन ये हमारा विजिबल होता जाएगा। तो देखिए, ज़्यादा बुनने के बाद ये डिज़ाइन हमारा इस तरह से आता है। तो इसे ज़रूर अपने प्रोजेक्ट पे बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। अगर आपको डिज़ाइन पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अगर आप पहली बार विज़िट कर रहे हैं मेरे चैनल पे तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thanks for watching friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।